मानू सोतन कम थी अब तो सोतन की बेटी भी चाल चलने लगी है हम बात कर रहे हैं सीरियल गुड़न की जहां पर पहली बार मतलब हाला कि इनका यह दूसरा करवा चौत था लेकिन पहली बार बड़ी ही दिल से बड़ी ही शिद्दत से रखा था हमारी गुड़न ने करवा पूशिश कर रही है कि किसी तरहां गुड़न का व्रत जो है ना वो टूट जाए गुड़न के करवा चौत के व्रत पर खत्रा बन कर आई है ये चुटकी गुड़न के करवा चौत के व्रत को तुड़वाने की चुटकी ने की है कोशिश करवा चौत के लिए तैयारी कर रही गुड़न पर कुछ ऐसा पावडर फूग दिया है चुटकी ने जिससे गुड़न को अलर्जी है और अब तो गुड़न को पानी पी कर ही ब्रत तोड़ना पड़ेगा मगर गुड़न अपने इरादों पर अटल है उसने पानी पिने से मना कर दिया फिर बारी आई चांद देखर वरत तोड़ने की तब वहाँ अक्षद जिंदल मौजुद नहीं थे तो गुड़न ने उनसे फोन पर बात कर ली और समय पर आने के लिए कह दिया मगर अक्षद जिंदल यानि की एजे समय पर नहीं पहुँच पाएंगे ऐसा कहते हुए चुटकी ने गुड़न के कमरे में एंट्री कर ली और उसे डराने धमकाने लग गई क्योंकि उसने अनिशा के साथ मिलकर कोई योजना बनाई है ये कह दिया मगर गुड़न कहां हारने वाली है हाँ कुछ पलों के बाद चुटकी को जरूर हार मिली जब उसने देखा कि घर के ड्राइंग रूम में उसकी योजना पर पानी फेरते हुए अनिशा ने पूजा और हवन शुरू करवा दिया है और महां गुड़न के पती एजे की भी एंट्री हो गई है तो चुटकी को आ गया गुसा वो परिशान हो गई और अनिशा से सवाल पूछने लग गई अनिशा ने कुछ बताया नहीं लेकिन हां ये जरूर दिखाया अनिशा ने अपने हाथ में अंत्रा भवन लिखी हुई नई तख्ती दिखाई तो सब चौँक गए क्योंकि अब जिंदल हाउस को अंत्रा भवन बनाने पर तुली है अनिशा तो परिशानी तो होगी ही सब अनिशा के पीछे पीछे घर के बाहर पहुँच गए यहाँ सब मिलकर जेश्ट मना रहे हैं एबीपी न्यूज रिपॉर्ट यह है एबीपी न्यूज आपको रखे आगे